अभी के टाइम पे D.Pharma अगर आप करते हैं तो D.Pharma करने के बाद डायरेक्ट आपको लाइसेंस नहीं मिलेगा, डायरेक्ट आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, आपको देना पड़ेगा Exit exam. तो अगर आप 2022 में एडमिशन लेने की प्लान बना रहे हैं किसी भी फार्मा के कोर्स में, फार्मेसी के कोर्स में, तो क्या आपको D.Pharma करना चाहिए कि डायरेक्ट B.Pharma में एडमिशन लेना चाहिए? करेंगे आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बात। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम बात करें D.Pharma और B.Pharma की, तो आपको दोनों में से कौन सा कोर्स सेलेक्ट करना चाहिए अभी Exit exam आ जाने के बाद। तो यहाँ पे चॉइस आपका होगा, लेकिन क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रख करके अपने कोर्स का सिलेक्शन करना चाहिए, then Exit exam आपको किस तरह से प्रभावित करेगा, इसके बारे में भी हम करेंगे बातें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम सबसे पहले बात करते हैं Exit exam की। तो जैसा कि आपको पता होगा, पहले के टाइम पे ऐसा नहीं हुआ करता था। अगर आप D.Pharma या B.Pharma कोई भी कोर्स करें, आप डायरेक्ट अपनी स्टेट फार्मेसी में जाकर के रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अभी के टाइम पे तो ऑनलाइन प्रक्रिया चल रही है, लेकिन अभी क्या है कि आने वाले समय में आपको Exit exam देना पड़ेगा, इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन होगा। लेकिन ये स्पेशली अभी तक सिर्फ D.Pharma स्टूडेंट के लिए है, B.Pharma स्टूडेंट के लिए नहीं है। तो बहुत से स्टूडेंट का ऐसा कुछ कंफ्यूजन होता है कि अगर हम D.Pharma करेंगे 2 साल, then अपना 3 महीने का ट्रेनिंग करेंगे, इसी प्रकार से लगभग मेरा 2.5 साल का इसमें टाइम चला जाएगा और फिर से हमें Exit exam की तैयारी करनी पड़ेगी, Exit exam देना पड़ेगा, तो लगभग मेरा 3 या 4 साल ऐसे चले जाने वाला है। तो क्या हम डायरेक्ट B.Pharma क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि B.Pharma हम करेंगे तो हमारे पास ग्रेजुएशन की डिग्री भी होगी और इसी के साथ साथ हम एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट भी रहेंगे और हमें Exit exam टाइप का कोई लफड़ा भी बीच में नहीं रहेगा। तो मेरे भाई, आप बहुत बड़े गलत फहमी में हो, क्योंकि अगर आप D.Pharma करने की प्लान बना रहे हो और B.Pharma करने जाओगे तो वहाँ पे आपको 4 साल टाइम तो देना पड़ेगा, वो तो एक अलग बात है। इसी प्रकार से D.Pharma की जो फीस होती है, लगभग लगभग B.Pharma की फी आपको उससे डबल पे करनी पड़ेगी, क्योंकि 4 साल आपको B.Pharma करने में टाइम लगता है। लेकिन डिसीजन आपको लेना है कि आपको क्या करना है। मैं 2-4 पॉइंट और क्लियर कर देता हूं ताकि आपका स्पष्ट हो जाए। सबसे फर्स्ट वे कि अगर आप B.Pharma करने की प्लान बना रहे हो, पहले से मूड में हो, तब तो भैया आपके लिए B.Pharma बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि B.Pharma एक ग्रेजुएशन कोर्स है। B.Pharma करने के बाद आपके फार्मा सेक्टर में बहुत से स्कोप है अगर हम ऐसे डिप्लोमा से कंपेरिजन करें तो, क्योंकि आपको भी पता होगा डिप्लोमा और डिग्री का ऐसे कोई कंपेरिजन नहीं किया जा सकता है। लेकिन फिर भी अगर आप एक फ्रेशर हो, आप अभी इंटरमीडिएट कर रहे हो, लेकिन आपको एडमिशन लेना है फार्मेसी के किसी भी कोर्स में, तो आपके लिए तो कंपेरिजन यहाँ पे होना जो बनता है कि आप कंपेरिजन करें, D.Pharma करें कि B.Pharma. लेकिन यहाँ पे 2-3 चीज़ों का ध्यान रख लीजिए कि अगर आप D.Pharma कंप्लीट स्टडी कर रहे हो, कंप्लीट चीज़ों को पढ़ रहे हो, तो आपको Exit exam पास करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप D.Pharma पास कर सकते हो तो Exit exam भी पास कर सकते हो। अगर आपको फेल होना होगा तो आप D.Pharma में भी फेल हो जाओगे, B.Pharma में बहुत से स्टूडेंट का सेमेस्टर में बैक लगता है तो आप वहाँ भी फेल हो जाओगे। Then D.Pharma का जो एग्जाम होता है आपका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर दो एग्जाम, बोर्ड का एग्जाम, फाइनल एग्जाम, उसमें भी आप फेल हो सकते हो। तो Exit exam के डर से B.Pharma करने मत जाओ।
अगर आपको B.Pharma करना है, फार्मेसी में एक डीप नॉलेज चाहिए, आप एक हायर स्टडी करना चाहते हैं B.Pharma के बाद फिर एम फार्मा या पीएचडी करना चाहते हैं, या फिर आप B.Pharma के बाद किसी इंडस्ट्री वगैरह में जाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि फार्मेसी का हमें थोड़ा सा डीप नॉलेज हो, हम जो है ड्रग इंस्पेक्टर वगैरह बन सके, या फिर कहीं ना कहीं फार्मेसी में B.Pharma करने के बाद आपके पास बहुत ज़्यादा स्कोप होते हैं, तो आप अगर उधर ध्यान देते हैं तो डेफिनेटली आपको B.Pharma करना चाहिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि D.Pharma का बेसिक जो है फार्मेसी का बेसिक नॉलेज हो जाए, हमें अपना एक मेडिकल स्टोर वगैरह ओपन कर सके, मार्केटिंग वगैरह सेल्स वगैरह में काम कर सके किसी भी कंपनी में, या फिर हॉस्पिटल वगैरह में गवर्नमेंट फार्मासिस्ट बन सके, यानी D.Pharma लेवल की आप चीज़ें करना चाह रहे हो, आपके पास टाइम की भी कमी है, पैसे की भी कमी है, तो डेफिनेटली अभी भी आपके लिए D.Pharma फर्स्ट चॉइस होना चाहिए। सिर्फ Exit exam इसलिए लाया गया था ताकि जो डायरेक्ट पैसे दे करके पास होते थे, डोनेशन दे करके पास होते थे, घर बैठे बैठे पास होते थे, उनको रोका जाए। उनके लिए नहीं था एक जो स्टडी करेंगे प्रॉपर उनके लिए, क्योंकि आपके सिलेबस से ही तो Exit exam बनने वाला है। Exit exam में जो क्वेश्चन है वो, तो आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। आप D.Pharma बिंदास कीजिए, देन अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए, देन Exit exam होगा तो आप अच्छे से क्लियर कर लोगे अगर आप D.Pharma पास कर सकते हो तो। लेकिन अगर D.Pharma नहीं पास कर पाओगे तो Exit exam आपके सामने आएगा ही नहीं। इसी प्रकार से अगर आप B.Pharma भी करोगे तो B.Pharma आपको पास करने के लिए 8 सेमेस्टर एग्जाम देना पड़ेगा और B.Pharma के बाद भी Exit exam हो सकता है, ऐसा भी कुछ ना कुछ न्यूज अभी तक आ रहा है। तो आने वाले टाइम पे आपको देखने को मिल सकता है कि अगर आपको एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बनना है तो उससे पहले आपको एक एग्जाम देना होगा जिसका नाम है Exit exam, चाहे आप D.Pharma करें या फिर B.Pharma। I hope friends की बहुत सी चीज़ें आपकी क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर किसी प्रकार का कोई भी डाउट है तो इधर आई बटन में मैं कंप्लीट प्लेलिस्ट दिया हूँ Exit exam के बारे में, तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें कंप्लीट चीज़ें क्लियर हो जाएगी आपका जो भी आपके दिमाग में चल रहा हो। क्योंकि आज से 4 साल पहले से लेकर के अभी तक जितना भी न्यूज आया है Exit exam के बारे में कंप्लीट उस प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, उसका लिंक मैं इधर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। बाकी Exit exam से रिलेटेड, D.Pharma B.Pharma से रिलेटेड जो भी आपका डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई देने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा। और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे D.Pharma एंड B.Pharma से रिलेटेड कंप्लीट जानकारी अवेलेबल है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक बार आप वीडियोज को चेकआउट भी कर सकते हैं। एंड स्क्रीन में भी कुछ मैं वीडियोज लगा दूंगा जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। I hope friends कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत यूजफुल रही होगी। अगर वीडियो यूजफुल है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे इसी तरह का फार्मा से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो एंड बहुत ही नॉलेजफुल वीडियो आती रहती है जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है आगे आने वाले समय पे। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।